भारतीय सेना ने 25 मई को इतिहास रच दिया। भारतीय नौसेना के Aircraft Carrier INS Vikrant पर पहली बार रात में MiG-29K इस फाइटर जेट की लैंडिंग कराई गई। यह एक बड़ी सफलता है इस मायने में भी कि अब हमारे फाइटर जेट रात में भी Aircraft Carrier पर लैंडिंग कर पाएंगे, जो इससे पहले काफ़ी मुश्किल काम माना जाता था। इससे किसी भी आपातकालीन स्थिति में ज़्यादा सहूलियत होगी और सेनाएं ज़्यादा तैयार रह पाएंगी। यह ऐसा पहला मौका है जब किसी Aircraft Carrier पर किसी फाइटर जेट की रात में लैंडिंग कराई गई है और इस नाते यह ऐतिहासिक भी है। अगर किसी Aircraft Carrier पर रात में फाइटर जेट की लैंडिंग होने लगे तो इसका मतलब साफ होता है कि किसी आपातकालीन स्थिति में या किसी युद्ध की स्थिति में अगर दुश्मन आप पर हमला करता है तो पलटवार के लिए आपको सुबह तक का इंतज़ार नहीं करना पड़ता। दुश्मन पर हमला करने के लिए आप रात में ही तैयार रहते हैं और रात में ही किसी भी Aircraft Carrier पर फाइटर जेट की लैंडिंग कराई जा सकती है, आगे की कार्रवाई की जा सकती है। Aircraft Carrier पर MiG-29K इस फाइटर जेट की लैंडिंग कराना भी अहम है, क्योंकि ये इंडियन एयरफोर्स के सबसे ताकतवर फाइटर जेट में से एक है। इसके अलावा MH-60R multi role helicopter और कॉमो हेलीकॉप्टर भी यहाँ पर तैनात हैं। भारतीय नौसेना की इस उपलब्धि पर रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने भी ट्वीट करा और भारतीय सेना को उनके इस साहस और कौशल के लिए बधाई भी दी। इन सारी बातों के बीच एक सवाल जो बार बार उठ रहा है वो ये कि किसी भी Aircraft Carrier पर फाइटर जेट्स की रात में लैंडिंग कराना अब तक इतना मुश्किल क्यों माना जाता रहा है। दरअसल ये मुश्किल रहा है नाइट ट्रैप की वजह से। नाइट ट्रैप यानी कि किसी Aircraft Carrier पर जब फाइटर जेट की रात में लैंडिंग कराई जाती है तो ये काफ़ी मुश्किल रहता है, क्योंकि जाहिर सी बात है विजिबिलिटी कम रहती है और ये फाइटर जेट भी Aircraft Carrier के साथ कितना तालमेल बैठा पाता है, रफ्तार के साथ कितना तालमेल बैठा पाता है, ये भी चुनौतीपूर्ण होता है। फाइटर जेट अपनी स्पीड से लैंड करता है, Aircraft Carrier भी 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से मूव कर रहा होता है। ऐसे में दोनों की रिलेटिव स्पीड को मैच करा पाना एक बड़ा चैलेंज होता है और इसी नाते अब तक ये काम यानी कि Aircraft Carrier पर जेट्स की रात में लैंडिंग कराना चुनौतीपूर्ण माना जाता रहा है। लेकिन अब नहीं, क्योंकि भारतीय सेना ने अपने कौशल के दम पर इस मुश्किल काम को भी पूरा करके दिखाया है। NBT online की रिपोर्ट।